जब में बादल बन जाओं तुम भी बारश बन जाना इसे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे और साथ ही आप लोग बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजे थाकि जब भी मैं वीडियो डालू आपको नौर्टिफिकेशन मिल जाए और फ्रेंट्स अगर आप लोग उसे व मास्टर आप्लिकेशन ऑपन कर लेती हूं यह उपन हो गया है इसके बाद आपको इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर वीडियो की रेषियो को ले लेएंगे तो 16 माली रेषियो को ले लेते हैं अब मीडिया पर क्लिक करके वीडियो में टूटल 8 तो सारे में आड़ कर लेंगे start position को and end position को अब अब इन सब में transition effect को add कर लेंगे तो presentation effect में आ जानी है and इसमें slide वाले effect को add कर लेते हैं तो सारे में add कर लेंगे पहले वाले में left ward हो चुका है तो अभी करेंगे right ward and अब करेंगे upward and last downward तो इसी तरह से continue चलता रहेगा left right and इसको डख लेंगे 34 second and अब इस वीडियो को export कर लेंगे export होने के बाद back आ जानी है and फिरसे इस plus वाल आइकन पर click करना है and फिरसे वीडियो की ratio को ले लेंगे and अब जो वीडियो अभी export हुआ है उसको इसमें add करेंगे and इसको इसकी वेगनेट को on कर लेते हैं and इसमें blur वाले effect को add कर लेंगे तो इसको full screen कर लेते हैं and settings में आके 4 रख लेंगे and इसको last तक रख लेते हैं and अब यहाँ पर video project को add करेंगे इसको full screen कर लेंगे and इसको करना है blend तो इसको screen करेंगे and अब जो video media में है इसको duplicate as layer कर लेते and template video को bring to front कर लेंगे and इस picture वाले video को इस frame में रख लेते हैं and अब यहाँ पर name की text को add करेंगे तो text वाले option पर आना है and यहाँ name को लिख लेते हैं and इसमें phone style को रख लेंगे and इसको यहाँ पर रख लेते हैं and इसको last तक रख लेंगे and जहाँ तक temperate video है वहाँ से background video को right side में trim कर लेंगे and इस name का एक duplicate बना लेते हैं and इसको यहाँ पर रख लेंगे and यहाँ name को edit कर लेते हैं तो guys आप लोग देख सकते हो यह video create हो गई है and song इसमें already add है और अगर आप लोग song change करना चाहते हो तो आप लोग template video की sound को off कर लीजेगा and इसके बाद audio में आके अब अपनी file से कोई भी song इसमें add कर सकते हो इसके बाद आपको इस share वाले icon पर click करना है and यहाँ पर आप video की size को select कर सकते हो इसके बाद आप इसको export कर लोगे तो यह आपकी file में save हो जाएगी तो thank you guys for watching this video और please याँ आप लोग जाते जाते हैं video को like जरूर कर लो और साथ ही आप लोग channel को भी subscribe कर लो ताकि मेरी new updates की notification आप तक आसाने से पहुँच जाए और friends अगर आपने भी तक मेरी other channel को subscribe नहीं किया है तो आप लोग जागे उसको भी subscribe कर लीजे उन सब की link आपको नीचे description में मिल जाएगी तो मिलते नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए Bye Bye Take Care